Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही इजी knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में। इसे आप कैप में या मफलर में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो फोर के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा होंगे और टू फंदे स्टिच के होंगे। और ये जो डिज़ाइन है टोटल फोर रॉ का डिज़ाइन है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए मैंने यहाँ पर ट्वेंटी फंदे लिए हैं, सिक्सटीन फंदे फोर के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और टू फंदे स्टिच के होंगे। और बेस देने के लिए टू रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे बनाए। ये हमारा फोर फंदों का पैटर्न है। ये देखिए वन टू थ्री फोर, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, वन टू, स्टिच सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है। सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड। इस रॉ में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, स्टिच उल्टा बना लेंगे। थर्ड रॉ राइट साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे बना लेंगे, वन टू। अब एक लूप बनाएंगे, तो देखिए यहाँ पर सेकंड होल में से एक लूप बनाएंगे, वन टू, यहाँ से एक लूप बनाएंगे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, वन टू। अगेन फिर से सेकंड होल में से एक लूप बनाएंगे, वन टू, यहाँ से एक लूप बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, फिर एक लूप बनाया सेकंड होल में से, फिर दो फंदे सीधे बुने, फिर से सेकंड होल में से एक लूप बनाया। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे सेकंड होल में से एक लूप बनाएंगे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से सेकंड होल में से लूप बनाएंगे, वन टू, यहाँ से एक एक्स्ट्रा लूप बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, फिर से एक लूप बनाएंगे सेकंड होल में से, दो फंदे सीधे, वन टू, अगेन एक लूप बनाएंगे सेकंड होल में से, वन टू, यहाँ से एक लूप बनाएंगे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे एक लूप बनाएंगे सेकंड होल में से, वन टू, दो फंदे सीधे, one two one two, second hole में से एक लूप बनाएंगे। फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रो है और रॉन्ग साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप किया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, वन टू, एज स्टिच उल्टा बना लेंगे।
फिफ्थ रो है और राइट साइड है। अब देखिए एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे। अब देखिए फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तो इसको हम, सॉरी, तो फोर फंदों के दो फंदे बनाएंगे। इसको हम दो बार बुनेंगे। पहले हम फोर फंदों को बैक लूप से बनाएंगे, फोर फंदों का एक फंदा, फिर फ्रंट लूप से। ये देखिए फोर फंदे एक साथ लेंगे और बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अभी इसको ड्रॉप नहीं करेंगे। अब आगे की साइड से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे पास फोर फंदों के दो फंदे हो गए हैं। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए और फिर फोर फंदों को दो बार हमने एक बार बैक लूप से सीधा बुना, फिर एक, एक बार फ्रंट लूप से सीधा बुना। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, फोर फंदों के दो फंदे बनाएंगे। पहले हम इसको फोर फंदों को बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर इनको हम फ्रंट लूप से आगे की साइड से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए। फिर से धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे और फिर से आगे की साइड से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर फ्रंट लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, वन टू, एस टी सीधा बना लेंगे। फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए सिक्स रो है और रॉन्ग साइड है। इस रो में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए सिक्स रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो एक बार देख लीजिए कैसे करेंगे। फर्स्ट रो राइट साइड, स्टिच बैक लूप से स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से इसे रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, वन टू, ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू सिक्स रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज jacket में, gents half sweater full sweater में, बच्चों के सेट में, कैप में, मफलर में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.